हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह और दोस्तों स्वागत है आपका आज की इस एक और शानदार वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको ये सिखाऊंगा किसी भी प्लेन सूट को, प्लेन कुर्ती को केवल एक लेस और फ्रिल लगा के आप बहुत ही शानदार लुक दे सकते हो। और दोस्तों आज की वीडियो में जो galekadesign मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ बहुत ही आसान है। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो दोस्तों गले के इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको क्या करना है, ये देखिए आपको सबसे पहले लेनी है एक पेपर फोम। ये देखिए पेपर फोम होती है, मार्केट में आसानी से मिल जाती है और इससे क्या है, गले में बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। अब इस पेपर फोम को दोस्तों आपने इस प्रकार से डबल इस प्रकार से फोल्ड कर लेना है, बीच में नाखून से थोड़ा सा प्रेस कर लेना है। अब इसमें हमने गल, करनी है गले की मार्किंग। तो गले की मार्किंग आपको किस तरह से करनी है, बहुत ही आसान है दोस्तों। ये देखिए आप कभी भी कोई भी गला बनाओ, किसी भी शेप का गला बनाओ, तो सबसे पहले आपको एक सांचा बनाना पड़ता है। तो पहले इसमें एक सांचा बनाएंगे। तो सांचे के लिए आपको चौड़ाई कितनी लेनी है, वो आपको लेनी है दोस्तों यहाँ से तीन इंच। ये देखिए तीन इंच गले की हम रखेंगे चौड़ाई और गले की जो तैयार लंबाई रखनी है वो रखनी है साढ़े सात इंच। तो इस प्रकार से ये देखिए साढ़े सात इंच गले की लंबाई हो गई और तीन इंच इस गले की हो गई चौड़ाई। तीन और तीन कितने होते हैं, छः। टोटल गले की चौड़ाई बनेगी छः इंच। तो ये बन गया हमारा एक बिल्कुल सिंपल चौकोर सांचा। अब इस सांचे के अंदर हमने गले की शेप देनी है। तो शेप देने के लिए आपको क्या करना है, इस जगह से आपको गले की जो गहराई है वो लेनी है, वो आपको रखनी है यहाँ से साढ़े चार इंच। ये देखिए साढ़े चार पे एक निशान लगाया, ठीक है। और इसके बाद ये जो मैंने निशान लगाया यहाँ से आपको इस प्रकार से गोलाई देनी है। देखिए ये मैंने इसमें गोलाई दे दी। अब इसके बाद ये जो स्पेस बचा है ना, ये वाला, ये टोटल कितना बच रहा है हमारा, ये है लगभग पौने तीन इंच। तो यहाँ पर आपको इसे आप चाहें बिल्कुल सीधा भी रख सकते हो, या फिर आप चाहें तो इसमें हल्का सा वी शेप दे सकते हो। देखिए नीचे से बिल्कुल कॉर्नर पर रखेंगे और ऊपर से हल्का सा इसमें वी शेप बना देंगे। ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो ये वी शेप हमारे यहाँ पर बन चुका है। तो इस प्रकार से ये देखिए गले की जो आपको है मार्किंग नज़र आ रही होगी, ये जो वी शेप है बिल्कुल सीधा नीचे जाके इसमें यहाँ पे आपको मिलाना है। अब इसकी पहले यहाँ से कटिंग करेंगे। कटिंग करने से पहले अब इसमें जो है एक मार्किंग और रहेगी, वो भी मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है। जब आप इसकी कटिंग कर लेते हो, चलो पहले इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये है हमारी गले की शेप, आप देख सकते हो हल्का सा वी शेप और ये बिल्कुल ये राउंड। अब इसके बाद दोस्तों ये जो मैंने पेपर फॉर्म लिया है, अब इसके साइड में हमें इसमें करनी है गोलाई। बहुत ही आसान है, कुछ भी मुश्किल काम नहीं है। गोलाई करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो साढ़े सात पे आपने निशान लगाया था, यहाँ से आपको नीचे की तरफ आना है। नीचे आपको आना है लगभग साढ़े तीन, आप साढ़े तीन भी रख सकते हो, तीन भी रख सकते हो। साढ़े तीन मैं यहाँ से रख रहा हूँ। इस साढ़े तीन वाला जो निशान है दोस्तों, ठीक है, इस पर आपको करनी है गोलाई। किस तरह से गोलाई करनी है, अब ये जो गोलाई है ना, यहाँ से जो तीन इंच पे निशान था, यहाँ से आप जो दूरी रखें वो रखें डेढ़ इंच की। ये देखिए डेढ़ इंच यहाँ से दूर, ठीक है, और इस निशान को बिल्कुल सीधा लेके जाओ नीचे तक।
और इस निशान को इधर, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर गोलाई करनी है इस तरह से। अब इस गोलाई पे कटिंग कर लो। तो दोस्तों गले की जो प्रॉपर कटिंग है वो हमने कर ली है। आप देख सकते हो ऊपर हमारा ये वी गला बन गया छोटा सा और नीचे से बिल्कुल राउंड शेप इसकी मैंने दे दी है। अब दोस्तों इस प्रकार से गले को रखने के बाद कहीं से अगर छोटा बड़ा लगे, जैसे हल्का सीधा कॉर्नर निकल रहा है, इसको सीधा कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल राउंड होना चाहिए इस जगह से, ये बिल्कुल राउंड मैंने कर लिया है। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको क्योंकि पेपर फॉर्म है तो इसको पहले आपने कपड़े पे चिपकाना है प्रेस के साथ। तो प्रेस पे चिपका के मैं आपको उसको बताता हूँ कैसे करना है। तो दोस्तों ये देखिए पेपर फोम को आपने इस प्रकार से रख लेना है और ये देखिए प्रेस की मदद से एकदम आसानी के साथ ये इसके साथ बिल्कुल चिपक जाता है। आप देखिए इसको मैंने चिपका लिया है। चिपकाने के बाद अब आपको क्या करना है, ये जो उसकी राउंड शेप आई ना पूरी की पूरी, इसकी आपको कटिंग करनी है बिल्कुल पेपर फोम के साथ। तो बिल्कुल राउंड में इसकी मैंने कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद इस पर एक बार दोबारा से प्रेस कर लें। तो दोस्तों इतना काम करने के बाद अब जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है दोस्तों वो है इसके अंदर फ्रिल लगाने का। तो सबसे पहले इसके अंदर हम फ्रिल ही लगाएंगे। फ्रिल लगाने के लिए आपको क्या करना है, फ्रिल लगाने के लिए फ्रेंड्स आपको लेनी है एक पट्टी। ये देखिए ये जो पट्टी है, पट्टी की चौड़ाई आपको रखनी है, ये देखिए ढाई इंच, ठीक है। ढाई इंच की आपको एक पट्टी लेनी है और इस पट्टी को बिल्कुल आसान है, ये देखिए इस प्रकार से आप चाहे तो इसकी पहले प्रेस कर लें, वरना इसकी बाद में भी आप प्रेस कर सकते हो। तो पहले प्रेस कर लोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ये देखिए बिल्कुल सेंटर से इसको पकड़कर इस प्रकार से प्रेस कर लो, ठीक है। लेकिन ये प्रेस आपको कब करनी है, क्योंकि ये देखिए ये जो पट्टी है ना ये छोटी है, तो पट्टी को पहले आपको बड़ा करना होगा, क्योंकि हमने जो इसके अंदर फ्रिल लगानी है वो इस प्रकार से लगानी है। देखें इसको जो यूँ पास में रखते हुए फ्रिल लगाएंगे तो पट्टी छोटी रह जाएगी। तो इस पट्टी को पहले हम करेंगे बड़ा। बड़ा करने के लिए इसमें आपको एक पट्टी और काटनी पड़ेगी, जैसे मैंने ऑलरेडी काट रखी है। तो पहले इसमें एक जोड़ लगा लेंगे और जोड़ लगा लगाने के बाद पट्टी लंबी हो जाएगी और लंबी होने के बाद फिर इसकी हम प्रेस कर लेंगे इस तरह से। देखिए जैसा भी मैंने आपको बताया, फिर मैं आपको बताऊँगा फ्रिल को कैसे लगाना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस प्रकार से जोड़ लगा के इस पट्टी को, जो ढाई इंच की चौड़ी पट्टी थी, इसको मैंने प्रेस कर लिया है। प्रेस करने के बाद दोस्तों अब इसमें आपको लगानी है फ्रिल। तो फ्रिल कैसे लगानी है, कैसे बनानी है, उसके लिए मैं आपको लेकर चलूँगा मशीन पर। तो दोस्तों ये देखिए इसको आपने पट्टी जो डबल है इसको आपने पहली प्लेट को यहाँ से उठाना है इस प्रकार से और इसके पास रखते हुए आपने इस प्लेट को लगा लेना है। तो फ्रेंड्स ये तो हो गई पहली प्लेट। अब ये जो पहली प्लेट मैंने लगाई है, अब सेम इसके सामने आपको दूसरी प्लेट लगानी है इस प्रकार से और यहाँ पर आपको सिलाई लगा लेनी है। फिर आपको तीसरी प्लेट उठानी है। प्लेट लगाते समय फ्रेंड्स आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है वो ये, ये जो दूरी है ना प्लेटों की, ये बिल्कुल बराबर हो और प्लेटों का जो गैप है वो बिल्कुल बराबर हो, तो ही आपका जो फ्रिल वाला लुक अच्छा आएगा।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से मैंने ये सारी की सारी प्लेट्स बिल्कुल बराबर लगा रहा हूँ और इसी प्रकार से आपको इसमें पूरे में प्लेट्स लगा लेनी है। उसके बाद फ्रिल को कैसे लगाना वो मैं आपको बताऊंगा गले पर। तो दोस्तों आप देख सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से ये मैंने फ्रिल लगा ली है। अब आपको इस फ्रिल को गले पर कैसे लगाना है, ये देखिए गला है, ठीक है। गले को आपने इस प्रकार से कर लेना है उल्टा, ठीक है। हालांकि ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान की ज़रूरत नहीं है, केवल आपको समझाने के लिए मैंने लगा दिया, इतना ही मार्जिन हमको लेना है। और इस फ्रिल को आपने इस प्रकार से रखना है इसके ऊपर ही देखिए यहाँ से हम सिलाई की स्टार्टिंग करेंगे। ये जो सिलाई लगाई ना हमने प्लेट्स लगाने के लिए, इसको बिल्कुल आसान तरीके से ये देखिए राउंड में घूमते हुए ये इस प्रकार से ये बिल्कुल घूम जाएगा राउंड में फ्रिल आपका, और ये बिल्कुल आसान तरीके से सिलाई लग जाएगी। सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये सिलाई लगाने के बाद अब ये देखिए बहुत आसान तरीके से ये जो है ना मार्जिन, ये वाला, इस मार्जिन को आप अंदर करोगे इस प्रकार से देखें, और आपका जो फ्रिल है वो आपका इस प्रकार से बाहर की तरफ आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही आसान है इसको करना। तो आप देख सकते हो इस प्रकार से जो फ्रिल है हमारी बहुत आसान तरीके से लग चुकी है। फ्रिल को लगाने के बाद दोस्तों अब इसमें हम लगाएंगे लेस। तो लेस को कैसे लगाना है बहुत आसान है, मैं आपको लेस लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, लेस आप कोई सी भी अपनी चॉइस के लगा सकते हो। ये देखिए इस सारे मार्जिन को आपने इस प्रकार से अंदर की तरफ फोल्ड करना है पहले, और ये देखिए इसमें मैं गोल्डन कलर की लेस लगा रहा हूँ। और ये जो गोल्डन कलर की जो लेस है दोस्तों इसको लगाना बिल्कुल आसान है, इसके ऊपर रखना है बस हमने, और ऊपर की तरफ जो धागा है आपको वो भी गोल्डन लगा लेना है। ये देखिए, और एक सिलाई में आसानी से के साथ ये लेस आपकी लग जाएगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए लेस भी मैंने इसमें लगा ली है। लेस लगाने के बाद अब इस गले को हमने कैसे बनाना है उसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ काउंटर पर। तो फ्रेंड्स गले के जो डिज़ाइन है, डिज़ाइन का लगभग काम तो पूरा हो चुका है, लेकिन जो मेन चीज़ है उसके अंदर अब आपको इस गले को बनाना कैसे। जनरली हम गले को कैसे बनाते हैं, सूट को हम सीधा रखते हैं और गले को इसके ऊपर इस प्रकार से रख देते हैं और गले को बनाते हैं। लेकिन जब आप इस तरह से कोई गला बनाते हो तो ये गला बाहर की तरफ पलट कर बनता है। तो उसके लिए आपको क्या करना होता है, सूट को आपने उल्टा रखना है। ये देखिए जो मैंने मार्किंग कर रखी है उल्टी साइड कर रखी है, और गले को आपने इस प्रकार से रखना है। ये देखिए इस कट से कट मिलाना है और बाकी जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं उसी प्रकार से यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है, ठीक है। और इस सिलाई को आपने कैसे लगाना है और बहुत ही आसान है। आइए चलते हैं मशीन पर।
तो दोस्तों कट से कट मिला लें और बीच में आप इसमें कोई सुई लगा सकते हो ताकि बिल्कुल ये कपड़ा हिले नहीं अपनी जगह से। जैसे देखिए इसमें मैंने सुई को फंसा लिया है, ठीक है। और अब इसमें सिलाई देखें कैसे लगानी है। सिलाई लगाते समय आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी जो सिलाई है पेपर फोम के ऊपर नहीं आनी चाहिए, बिल्कुल जड़ में आपको सिलाई को लगाना ही देखें। दोस्तों सिलाई लगाने के बाद सुई को आपने हटा लेना है। अब इसकी जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं उसी प्रकार से इसकी कटिंग कर लें। यहाँ से आपको कट लगाना है। कट लगाते समय ये ध्यान रहे कि आपका जो ये लास्ट की जो सिलाई है ना किनारे की, ये सिलाई नहीं कटनी चाहिए। और यहाँ पर आपको हल्के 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 कट लगाने इसको प्रॉपर शेप देने के लिए। अगर आप यहाँ पर प्रॉपर ये कट नहीं लगाओगे, कट लगाने यहाँ पर भी ज़रूरी है, तो उससे क्या होता है फ्रेंड्स, अगर आप कट नहीं लगाओगे तो गले को शेप नहीं मिल पाएगी। अब फिलहाल इसमें मैंने कट तो लगा लिए हैं और कट लगाने के बाद इसको मैं आपको थोड़ा सा सीधा करके दिखाता हूँ। ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पर इसके कॉर्नर्स हैं, कॉर्नर्स को इस प्रकार से आपने निकालना है और इस प्रकार से। अब इसके जो ये कॉर्नर्स हैं, आप इस कॉर्नर्स को निकालने के लिए आप कैंची की मदद लें और हल्का हल्का इसको प्रेशराइज करें पीछे से। और ये देखिए यहाँ से इसके कॉर्नर्स निकल गए, ठीक है। और इसी प्रकार से इधर से ये कॉर्नर निकल गया। अब मेन बात है दोस्तों ये वाला, ये जो आपको हल्का सा ना यहाँ पर झोल आ रहा नज़र आ रहा होगा। अब इस झोल को आपने कैसे ख़त्म करना है, उसके लिए आपको इस कट को प्रॉपर तरीके से लगाना होता है। ये देखिए ये जो कट है ना अभी प्रॉपर तरीके से लगा नहीं, इस वजह से झोल आ रहा है। तो उस कट को थोड़ा सा मैं और कट कर देता हूँ इधर से। ये देखिए ये जो मैंने कट लगाया था ये प्रॉपर नहीं लग पाया था, तो हल्का सा और यहाँ पे मैं कट लगा देता हूँ। अब दोस्तों कट मैंने लगा दिया है और कट लगाने के बाद इसका जो पूरा पूरा इसको बैठाने के लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा नाखून से प्रेस करना है और यहाँ पर अच्छी से प्रेस कर लेनी है। प्रेस करके एकदम ये परफेक्ट आपका जो है गला बैठ जाएगा। तो इसको मैं प्रेस करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसको अच्छी तरह से मैंने प्रेस कर लिया है। प्रेस करने के बाद जनरली हम इसके ऊपर सिलाई लगाते हैं, उस सिलाई को लगाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप देख सकते हो इसमें मैंने टेम्परेरी तौर पे बटन रखे हैं। बटन की जगह आप इसमें कुछ भी लगा सकते हो अच्छा लुक देने के लिए, अच्छी क्रिएटिविटी करने के लिए। अभी दोस्तों ये बटन तो केवल मैंने फॉर्मेलिटी के लिए रखे हैं। अभी इसमें जो एक मेन सिलाई है वो मैं आपको बताता हूँ कौन सी रह गई है। देखिए अभी इससे अलग है बिल्कुल। तो अब इसमें आपको बस एक सिलाई लगानी है। देखिए सिलाई की जो शुरुआत है आपको यहाँ से करनी है। आप चाहें तो लेस के ऊपर भी सिलाई लगा सकते हो या फिर लेस के ऊपर नहीं लगानी तो इसके बगल में बिल्कुल आपको राउंड में सिलाई लगानी है, जिससे कि ये जो हिस्सा उठा हुआ है बिल्कुल इसके साथ अटैच हो जाएगा। और वो सिलाई लगाना बिल्कुल आसान है। सिलाई लगाने के बाद फिर आपको ये देखिए एक, दो, और तीन। इस तरह से ये जो मैंने बटन लगाए हैं, आप बटन लगा सकते हो, मोती लगा सकते हो, कुछ भी अपनी इसमें क्रिएटिविटी कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से जो गला है बिल्कुल सिंपल प्लेन सूट में क्रिएटिविटी करने के बाद आपका गला बन जाएगा। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से आप एक सिंपल प्लेन कुर्ती में केवल एक फ्रिल और लेस का इस्तेमाल करके शानदार डिज़ाइन बना सकते हो। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.